नमस्ते दोस्तों, आज हम ब्रेकफास्ट में बनाएंगे बहुत ही हेल्दी सा मूंग दाल का डोसा, जिसे बनाने में आपको मुश्किल से 10 मिनट लगेंगे और इसके साथ खाने के लिए हम बहुत ही टेस्टी सी चटनी भी बनाएंगे। अगर आप वेट लॉस कर रहे हैं, जिम जा रहे हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि ये रेसिपी प्रोटीन से भरपूर है। हमने यहाँ पर जो साबुत मूंग होती है उसे रात भर के लिए भिगो दिया था। उसके बाद पानी से निकाल कर उसे एक दिन और एक रात के लिए इसी तरह छोड़ दिया था, जिससे कि मूंग में अच्छे से अकूर आ जाए। अकूर आने से ये मूंग और भी हेल्दी हो जाता है। आप चाहे तो साबुत मूंग को रात भर के लिए सिर्फ भिगोकर अगले दिन इसका डोसा बना सकते हैं। यहाँ पर चटनी के लिए मैंने मूंगफली, चना, प्याज और टमाटर, लहसुन ले लिया है। तो चलिए अब हम इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं मिक्सी का जार ले आई हूँ, जिसमें हम अकूर किए हुए मूंग को डाल देंगे और इसमें हम हरी मिर्च डालेंगे। आपको जैसा तीखा पसंद हो उस अनुसार हरी मिर्च डाल सकते हैं। एक इंच अदरक डालेंगे, तीन से चार कलियाँ हम इसमें लहसुन डालेंगे और यहाँ पर मैं हाफ कप सूजी डालेंगे। आप मोटी पतली कोई भी ले सकते हैं। और यहाँ पर हम हाफ कप ही दही ले लेंगे। मैं अभी इसमें पानी नहीं डाल रही हूँ, पीसते टाइम जैसे जैसे पानी का यूज होगा मैं इसमें डालती जाऊँगी। तो यहाँ पर इसे पीसने के लिए टोटल हाफ कप पानी का यूज हुआ था। तो देख सकते हैं इस तरह का हमें पेस्ट बना लेना है। पिसी हुई मूंग दाल को हमें एक बाउल में निकाल लेनी है। हमारे मूंग दाल का डोसा का जो बैटर है वो थोड़ा सा गाढ़ा है, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हाफ कप पानी को मिक्सी के जार में डालकर अच्छे से इसे धोकर इसमें मैंने डाल दिया है। अब इसमें हम स्वादानुसार नमक डाल देंगे और इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इस डोसा के बैटर को हमें ढककर तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए इसे रेस्ट करने देना है, जिससे कि हमने बैटर में जो सूजी डाला है वो अच्छे से फूल सके। तो जब तक हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं, तो यहाँ पर एक पैन में हम बस थोड़ा सा तेल डालेंगे और एक कटी हुई प्याज डालेंगे। प्याज को हमें एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भून लेना है। जब प्याज एक मिनट के लिए भून जाए तो इसमें हम एक मीडियम साइज़ के कटी हुई टमाटर डालेंगे और टमाटर को हमें कुछ सेकंड के लिए भूनना है। अब इसमें हम कुछ कलियां लहसुन डाल देंगे और अपने टेस्ट के अनुसार इसमें हरी मिर्च डालेंगे। आपको जैसा तीखा पसंद हो इसमें आप हरी मिर्च डाल दें और इन सबको हमें एक मिनट के लिए भून लेंगे। उसके बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ करके इन सबको हमें ठंडा कर लेना है। हम प्याज और टमाटर को मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसमें हम एक चौथाई कप रोस्टेड मूंगफली डालेंगे और थोड़ी सी हम इसमें रोस्टेड चना डालेंगे, थोड़ी सी धनिया पत्ती, अगर धनिया पत्ती ना हो तो स्किप भी कर सकते हैं, और स्वादानुसार नमक इसमें डालेंगे और इसमें हम पानी डालकर इस चटनी को पीस लेंगे। यहाँ पर हमारी जो चटनी है इस तरह से बनके तैयार हो गई है। इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। चटनी के लिए एक तड़का हम बनाएंगे। तो सबसे पहले हम तड़का पैन को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तड़का पैन में हम एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। इसमें हम एक चौथाई चम्मच राई डालेंगे, एक लाल मिर्च और इसमें आठ से दस हम करी पत्ता डालेंगे और दो चुटकी हींग डालेंगे। इन सबको हम अच्छे से पका लेंगे। तड़का हमारे अच्छे से पक गई है तो हम इस तड़के को चटनी में डाल देंगे। डोसा के साथ खाने के लिए देख सकते हैं हमारी चटनी बन गई है। तो चलिए डोसा भी बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने तवे को गर्म करने के लिए रख लिया है। यहाँ पर हम डोसा का जो बैटर है उसे हम एक डोसा बनाने भर बैटर हम एक कटोरी में इस तरह से निकाल लेंगे और डोसे के बैटर में हमें एक चुटकी इनो डाल देना है, जिससे कि हमारी डोसा जालीदार बनेगी। और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप जब भी डोसा बनाएं तो डोसे भर बैटर आप एक कटोरे में निकालते जाएं और उसमें इनो डालकर उसे मिक्स करके तवे पे आप फैलाते जाएं। तवा अच्छे से गर्म हो गई है तो इसमें हम तेल को अच्छे से इसके ऊपर फैला लेंगे। अब तवा का टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए इसके ऊपर हम पानी छिड़केंगे जिससे कि टेम्परेचर नॉर्मल हो जाए। तो यहाँ पर हम जो डोसा का बैटर है उसे डाल देंगे, कुछ सेकंड के लिए होल्ड करेंगे। उसके बाद सेंटर से धीरे धीरे आराम से इस तरह से आप चलाते जाए। अगर बैटर को डालते ही तवे पर तुरंत से फैलाने लगेंगे तो देखेंगे कि आपका डोसा फटने लगेगा, इसीलिए आराम से आपको इस तरह से फैला लेना है। इस टाइम पर हम गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर आराम से इसे पकने देंगे और ऊपर से हम तेल इस तरह से छिड़क देंगे। अगर कम तेल खाते हैं तो बिना तेल डाले भी इसे बना सकते हैं। जैसे इस तरह से साइडों से आपको गोल्डन कलर दिखने लगे तो आप इसे पलटा से इस तरह से आप करेंगे तो आसानी से आपका डोसा निकल आएगा। देख सकते हैं आपको मैं पलट कर दिखा रही हूँ कितना अच्छा कलर हमारे डोसे में आया है। आपको डोसा को देखने से ही पता चल रहा होगा कि ये जो डोसा है कितनी क्रिस्पी बनी है। इस डोसा को जितना आसान है बनाना उतनी ही टेस्टी ये डोसा बनके तैयार होती है। अगर मेरी ये डोसा की रेसिपी आपको पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। अगर इस डोसे को और भी आप हेल्दी बनाना चाहते हैं तो डोसे को इस तरह से आपको बना लेना है और ऊपर से आप ग्रेट किए हुए चुकंदर को डाल दीजिए। चाहे तो आपको जो भी सब्जी पसंद हो उस सब्जी को ऊपर से डाल दीजिए, पनीर है तो पनीर को डाल दीजिए। तो यहाँ पर मैं चुकंदर और कटी हुई प्याज डाल रही हूँ जिससे कि हमारी जो डोसा है और भी हेल्दी बनके इस तरह से तैयार हो जाए। तो आज की मेरी हेल्दी ब्रेकफास्ट बनके तैयार है। तो चलिए आप भी इस healthy breakfastrecipe को ज़रूर ट्राई कीजिए।